हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit है। अगर आप बीएससी कर रहे हैं तो भैया अपना समय मत खराब करिए, आपको कुछ ना कुछ तैयारी ज़रूर कर लेनी चाहिए। सिर्फ आप बीएससी करके कुछ भी हासिल नहीं कर सकते हैं। या तो आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करनी चाहिए, या फिर आपको बीएड करना चाहिए, या फिर आपको हायर एजुकेशन में अगर जाना है तो आपको GATE एग्जाम या IIT JAM exam की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। पर मैं देखता हूँ बहुत सारे बच्चे बीएससी कर रहे होते हैं पर उनको ये पता नहीं होता कि एग्जैक्टली आगे करना क्या है। अगर आप बीएससी के साथ साथ में किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे हैं या कुछ भी एक्स्ट्रा आप नहीं कर रहे हैं तो भैया आप अपना समय बर्बाद कर रहे हैं, आपको कुछ दूसरा काम शुरू कर देना चाहिए। सुन, आज ये वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूँ कि अगर आप बीएससी कर रहे हैं तो आपको अपना समय कहाँ पे लगाना चाहिए और IIT JAM exam क्या होता है और इसकी तैयारी अगर आप करते हैं तो आपको क्या-क्या फायदा यहाँ पे मिल सकता है, ये भी बताने की कोशिश करूंगा। तो स्टूडेंट शुरू करते हैं। अगर आप मास्टर्स करना चाहते हैं फ्रॉम आईआईटी या एनआईटी या फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटी, तो भैया आपको या तो IIT JAM exam की तैयारी करनी चाहिए या फिर सीयूटी पीजी एग्जाम की तैयारी करनी चाहिए। अगर आप सीयूटी पीजी की तैयारी करना चाहते हैं तो ऑलमोस्ट IIT JAM का सिलेबस आपको पढ़ना पड़ेगा। तो भैया आपको IIT JAM exam की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, वो भी बीएससी सेकेंड ईयर से। मतलब आप IIT JAM 2026 के लिए एलिजिबल होने वाले हैं। नेक्स्ट बात करते हैं क्यों करनी चाहिए सर, क्या जरूरत है। तो एक तो आपको यहाँ पे अगर आप आईआईटी से एमएससी करते हैं तो आपको स्कॉलरशिप मिल सकती है। अगर आप इंटीग्रेटेड प्रोग्राम से एमएससी प्लस पीएचडी करते हैं तो वहां भी, भी आपको बेनिफिट मिल सकता है, है ना। बहुत सारी ऐसी भी लाइक, अ, अ, आईआईटीज हैं या एनआईटीज हैं जहां पर आप इंटीग्रेटेड प्रोग्राम में रिसर्च करते हैं तो वहां पे आपको स्कॉलरशिप का ऑप्शन भी रहता है। तो ये एक बहुत अच्छा एडवांटेज है। और भैया आईआईटी जा रहे हो, थोड़ा बहुत अगर एक्सपेंसेस होता भी है तो कहीं ना कहीं आपको कोई ना कोई, अ, इसके लिए सपोर्ट मिल जाता है। बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म हैं जहां पर आपको इसके लिए स्कॉलरशिप मिल जाती है। Well defined course structure, academic career. भैया आप जानते हो कि नॉर्मली अगर आप किसी भी कॉलेज से बीएससी कर रहे हो तो आप जो पढ़ रहे हो वो कहीं ना कहीं आपके ज़्यादा यूज आने वाला नहीं है, पर जो आईआईटीज और एनआईटीज हैं वहाँ पे कोर्सेज कहीं ना कहीं थोड़े से वेल डिफाइंड होते हैं, अपग्रेडेड होते हैं, ये कहीं ना कहीं जॉब ओरिएंटेड भी होते हैं। बहुत सारे बच्चे जो मैंने आईआईटी से एमएससी कर रहे हैं, जैसे मैं आईआईटी गुवाहाटी भी गया था तो वहाँ पे मुझे कुछ स्टूडेंट्स मिले, बहुत सारे बच्चों का वहाँ पे प्राइवेट कंपनीज में भी प्लेसमेंट्स होते हैं। तो ये कहीं ना कहीं एक नया आपको बेनिफिट मिलता है। बीएससी वाले स्टूडेंट्स जब इलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स के साथ कर रहे होते हैं तो बहुत सारे बच्चों का ड्रीम होता है मैं आईआईटी से बीटेक करूं या फिर एनआईटी से बीटेक करूं, या कहीं ना कहीं आईआईटी में जाने का सपना होता है, पर किसी वजह से नहीं होने के कारण वो फिर बीएससी चूज करते हैं। पर भैया बीएससी के बाद भी आप आईआईटी से अपना मास्टर्स कर सकते हैं और वो ऑप्शन IIT JAM exam होता है और बहुत ही अच्छा करियर ऑप्शन है, तो आपको उसकी तैयारी करना चाहिए। इसमें यहाँ पे इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज भी बहुत अच्छी मिल जाती है IIT JAM exam की थ्रू। अगर आप आईआईटी से या एनआईटी से मास्टर्स कर रहे हैं तो ये भी एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज मिल जाती हैं। स्टूडेंट, मैंने कुछ स्टूडेंट्स के रिव्यूज यहाँ पर रिकॉर्ड करके डाल रखे हैं, जहाँ पर मैं एक स्टूडेंट्स का रिव्यू आपको दिखाऊंगा जो कि आईआईटी गुवाहाटी से अपना मास्टर्स कर रहा है और वहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट हुआ। तो दो मिनट आप रुक के उसका वीडियो ज़रूर देखिएगा, उसके बाद फिर मैं आपको आगे बताता हूँ।
हेलो एवरीवन, uh, मेरा नाम प्रियांशु है। मैं अभी करंटली आईआईटी गुवाहाटी में एमएससी मैथमेटिक्स कोर्स में एनरोल्ड हूँ। प्लेसमेंट्स के बारे में बताऊँ, स्पेशली एमएससी कोर्सेज़ के बारे में, उसमें भी स्पेशली मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के बारे में, तो हमारे आईआईटी गुवाहाटी में जो हमारा हमारे सीनियर बैच थे 24 बैच जो भी पास आउट हुए, तो उस पर 52 लोगों ने प्लेसमेंट्स में बैठने को ऑप्ट किया था, जिसमें कि अराउंड 35 लोग थे एग्जैक्टली जिनकी ऑन कैंपस यहाँ पे प्लेसमेंट्स हुई। और जो सबसे हाईएस्ट पैकेज कह दो या सबसे जो टॉप कंपनी में हमारे सीनियर प्लेस्ड हुए वो गूगल है। उसके अलावा बहुत सारे लोग हैं जो टेक में, टेक फील्ड में गए for S D roles and for data science roles, और बहुत सारे ऐसे भी बच्चे थे जो एडटेक रोल्स में गए। सो, अगर ऐसा कुछ मिथ आपको लग रहा है कि यहाँ पे आके प्लेसमेंट्स नहीं होते हैं, तो होते हैं, बस मेहनत करनी होती है और jam के बाद भी जो आपके पास टाइम होता है उसको यूटिलाइज़ करना होता है thoroughly.
So next, growth, development and environment, ये तीनों ही बहुत अच्छा सपोर्ट देती है स्टूडेंट्स के करियर को। अगर आप आईआईटीज या एनआईटीज जाते हैं iit jam के थ्रू तो वहाँ पे आपको ग्रोथ मिलती है, आपको ड-, आपका कहीं ना कहीं स्किल डेवलपमेंट और आपके जो कलीग्स होते हैं उनसे आप बहुत कुछ यहाँ पे सीख रहे होते हैं। आईआईटीज का एनवायरनमेंट अपने आप में कहीं ना कहीं मोटिवेटिंग होता है और सबसे बड़ी बात है कि आपके आसपास के लोग इतना आपको मोटिवेट कर देंगे और आईआईटी से एमएससी कर रहा है, like it's big achievement for you. और एडटेक फील्ड में आप जा सकते हैं, एजुकेशन बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पर आपको टीचिंग के लिए हायर किया जा सकता है, जो कि इलेवन ट्वेल्थ के लिए बहुत सारी ऐसी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स है जो कि आईआईटी से मास्टर्स स्टूडेंट्स को हायर करती है, तो ये भी आपके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो सुनिए यार, बहुत सारा एडवांटेज है, पर यार भैया आपको उसके लिए एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे और इतना कोई टफ एग्जाम नहीं है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इतनी ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है इस एग्जाम के अंदर। भारत में चौदह हज़ार बच्चे एग्जाम देते हैं। कितने? चौदह हज़ार। सीट कितनी है? पंद्रह सौ है। बहुत ही लो लेवल का कंपटीशन है। अगर यही आप आईआईटी जेईई से कंपेयर करो तो उसके कंपैरिजन में अगर देखा जाए तो iit jam बहुत इजी एग्जाम है, इसको आप इजीली क्रैक कर सकते हैं। चौदह हज़ार बच्चे फॉर्म भरते हैं, पर एग्जाम को प्रिपेयर करने वाले बच्चे दस से पंद्रह परसेंट ही होते हैं। मतलब लगभग तीन हज़ार बच्चे ऐसे होते हैं जो कि कहीं ना कहीं कॉम्पिटिशन में अच्छे तरीके से मेहनत करके शामिल हो रहे होते हैं, बाकी खाली फॉर्म भरते हैं। तो आपका अगर देखा जाए एक्चुअल में कॉम्पिटिशन, अगर आप वेल मैनर में तैयारी कर रहे हैं, अच्छे तरीके से तैयारी कर रहे हैं, तो भैया तीन हज़ार बच्चों से आपका कॉम्पिटिशन है और आराम से इस एग्जाम को ईजिली आप क्रैक कर सकते हैं। अगर आप कैटेगरी में हैं, मतलब एस सी एस टी या पी डब्ल्यू डी है, ओबीसी है, भैया वारे नहीं आ रहे तुम्हारे, है ना, क्योंकि है ही नहीं लोग। चार हज़ार रैंक वाले बच्चे का भी, अ, एनआईटी में अगर S C S T category में तो उसका हो जाता है। अगर आप पिछली बार की कट ऑफ की बात करेंगे तो आपको बड़ा ही मतलब फील होगा कि यार इतना नंबर वाले बच्चे का भी हो सकता है क्या। जनरल कैटेगरी की बात करी जाए तो ग्यारह नंबर कट ऑफ गया था सौ में से।
और अगर एस सी एस टी की बात करी जाए पांच नंबर, मतलब कोई भी S C S T student है जिसके पंद्रह से बीस नंबर आ गए भैया उसको आईआईटी मिल गया है। तो यार इतना इजी कंपटीशन है, बस आपको मेहनत करने की जरूरत है भैया, लगना तो पड़ेगा। और बीएससी में स्टूडेंट्स के पास टाइम होता है, वो क्या है कि समय को कहीं दूसरे कामों में लगाता रहता है। आपको एक अच्छे ऑब्जेक्टिव के साथ इस एग्जाम की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। बाकी इसके बारे में आप क्या सोचते हैं यार, कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। अगर आप मेरे साथ IIT JAM की तैयारी करना चाह रहे हैं तो भैया IIT JAM 2026 के लिए हमने कोर्स लॉन्च कर दिया है और नया टॉपिक ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन मैं 15 नवंबर से शुरू करने वाला हूं, जहां पर आपको live class, recorded, PDF, DPP, combat सब कुछ हम प्रोवाइड करते हैं। तो सुना आप हमारे साथ कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप CSIR की तैयारी करना चाह रहे हैं तो थ्री फोर डबल नाइन में हमारा कोर्स मिल जाएगा दिसंबर 2024 के लिए एंड जून 2025 के लिए एट ट्रिपल नाइन। अगर आप IIT JAM 2025 दे रहे हैं तो डबल फोर डबल नाइन में हमारा कोर्स मिल जाएगा। JAM 2026 के लिए एट फोर डबल नाइन में हमारा कोर्स अवेलेबल है, है ना, ये वाला एट फोर डबल नाइन में कोर्स अवेलेबल है जो कि शुरू होने वाला है 15 नवंबर से, तो आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी यार भैया अगर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो फोर डबल नाइन बहुत नॉमिनल प्राइस है, इसमें हम लोग आपको कोर्स देते हैं जहां पर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हैं हमारे साथ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जो कि मैं सुबह डेली एक क्लास लेता हूं। टेस्ट सीरीज हमारी IIT JAM की लॉन्च हो चुकी है, जिसका पहला टेस्ट फ्री है, सेवन डबल नाइन में आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। अगर आप IIT JAM का पुराना रिकॉर्डेड बैच लेना चाहते हैं तो वन ट्रिपल नाइन में आपको मिल जाएगा, पर सुनिए 2025 के लिए है। बाकी हमारी बुक्स लेना चाहते हैं तो ये मैथ्स केयर ऐप पे अवेलेबल है, इन बुक्स को आप बाय कर सकते हैं। ये टेलीग्राम है, इसको ज्वाइन कर लीजिए, क्लासेस की अपडेट मिलती रहती है। और ये हमारा ऐप है जो कि एंड्रॉइड एंड आईओएस पे अवेलेबल है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। कैसे मैथ्स केयर ऐप पे सब्सक्रिप्शन लेना, इसका वीडियो आप यहाँ जाके देख सकते हैं। IIT JAM exam की तैयारी कैसे करनी चाहिए, इसका वीडियो आप यहाँ जाके देख सकते हैं, यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।